मेरे पीछे है Australian Parliament, आइए एक छोटा सा टूर करते हैं ये है Australian Parliament का House of Representatives, यानि इनका Lower House जो कि इंडिया की लोकसभा के equivalent है इसमें 151 मेंबर्स बैठते हैं और बीच में जो चेर देख रहे हो वो स्पीकर की चेर है जैसे इंडिया में लोकसभा के स्पीकर की चेर होती है और आज सामने जो टेबल है वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर बैठते हैं खास बात यह है कि यहाँ पर जनता भी बैठके पारलेमेंट की प्रोसीडिंग्स देख सकती है यह है पबलिक सीटिंग एरिया उपर है वहाँ पर स्कूल के बच्चों के सीटिंग एरिया वहाँ पर मीडिया के भी बैठने की जगह है और कॉशन आवर जब चलता है पारलेमेंट में जब opposition सरकार से सवाल पूछती है तो हर कोई आकर देख सकता है स्कूल के बच्चों से लेकर पबलिक से लेकर मेडिया तक यह है इनके पारलेमेंट की छट और यहाँ पर टूरिस्ट का आना लोगों का आना अलाउड है क्योंकि उन्होंने बताया सिंबॉलिकली यह दर्शाना चाहते हैं यह जन्ता जो है लोग जो है वो पारलेमेंट के ऊपर है और इंट्रेस्टिंगली इस पारलेमेंट के सामने देखोगे स्टेट लाइन में तो वार मेमोरियल भी एनका similar design जो दिल्ली में हमें देखने को मिलता है पारलेमेंट से सीधा देखने पर इंडिया गेट देखने को मिलता है कुछ देशों में प्रोटेस्ट करना बहुत मुश्किल होता है लेकिन ऑस्ट्रेलिया अपने आपको एक healthy democracy मानता है तो यहाँ पर एक designated protest site बनाई गई है पारलेमेंट के सामने यह जो green area देख रहे हो यह प्रोटेस्टर्स के लिए है अगर कोई भी प्रोटेस्ट करना चाहे यहाँ पर हमेशा आके कर सकता है जैसे कि आज यहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहा है affordable housing के favor में आम लोगों को यहाँ पर बैठने के लिए पारलेमेंट के सेशन सुनने के लिए कोई appointment नहीं चाहिए हर Monday to Thursday दो बजे यह होता है और कोई भी पारलेमेंट के अंदर आ सकता है बिना appointment के यहाँ बैठ के सेशन देख सकता है Interestingly, Australia में compulsory voting है यानि हर इंसान को यहाँ पर vote करना पड़ता है नहीं किया तो fine देना पड़ेगा इसलिए voting percentage काफी हाई है 97% लोग vote डालते है तो overall आप system देख सकते हो कितना लोगों को engage करके बनाया गया है कि लोग जाज ज्यादा participate करें political system में अभी दो बजने वाले हैं और इनका parliament session शुरू होने वाला है तो मैं चलता हूँ आपस parliament में क्योंकि even as a foreigner मेरे को allowed है इनके parliament sessions attend करना बस मैं वीडियो नहीं ले सकता अंतर मिलते हैं